ग्रेनाइट और मार्बल, इन दोनों में से अगर आप अपने घर के लिए ग्रेनाइट लगवाना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है आप अपने घर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वालिटी का और मजबूत मटेरियल लगवाना चाहते हो। पर दोस्तों जरूरी ये नहीं कि अगर आप ग्रेनाइट चॉइस करने वाले हो तो हर कोई ग्रेनाइट जो है वो मजबूत हो या फिर आपके जरूरतों पे खरा उतरे, क्योंकि जब भी हम ग्रेनाइट परचेस करने के लिए जाते हैं दोस्तों तो ग्रेनाइट पे बहुत सारी क्वालिटीज होती है जो कि आपको शुरुआती वक्त में पता नहीं होती। अगर आप अच्छी क्वालिटी का ग्रेनाइट लेते हैं दोस्तों तो वो सालों साल तक चलेगा, पर अगर आप कोई खराब क्वालिटी का ग्रेनाइट लेते हैं तो ऐसे वक्त एक दो साल में ही आपको जवाब दे देता है, उसका कलर फेड हो जाता है या फिर उसकी फिनिशिंग खराब हो जाती है। तो इससे बचने के लिए दोस्तों आपको मुख्य पांच quality test करके देख लेने चाहिए, जिससे कि आप जो है अच्छे क्वालिटी का ग्रेनाइट जो है अपने घर के लिए परचेस कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे मेन पॉइंट की तरफ दोस्तों। सबसे पहला टेस्ट आ जाता है दोस्तों जो कि है विजिबिलिटी टेस्ट। इसमें होता यह है दोस्तों, जब भी आप अपने जरूरत अनुसार ग्रेनाइट चॉइस कर लेते हैं, चाहे वो हरा हो, काला हो, रेड हो या फिर व्हाइट हो, कौन से भी टाइप का जब आप ग्रेनाइट चॉइस कर लेते हो दोस्तों, सबसे पहली चीज आपको जो देख लेनी है दोस्तों कि उसके ऊपर के पैटर्न्स देख लेने हैं। कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि पैटर्न जो है ग्रेनाइट के सेम पीस पर अलग अलग है, यानी कि कुछ जगह पे बहुत ही ज्यादा डेंस है और कुछ जगह पे बहुत ही ज्यादा विरल है और कुछ जगह पे शेड के भी चेंजेस हो जाते हैं दोस्तों। एक ही ग्रेनाइट पीस के ऊपर दोस्तों कुछ जगह पे लाइट शेड होती है तो कुछ जगह पे डार्क शेड होती है। कुछ जगह पे दोस्तों आपने देखा होगा कि वाटर मार्किंग होती है, जैसा कि आप आगे के वीडियो में देख रहे हो, या फिर कुछ बड़ी बड़ी लाइनिंग जो है दोस्तों वो भी विजिबल हो जाती है जब आप ग्रेनाइट लेते हो, और कुछ बड़े स्पॉट भी होते हैं दोस्तों। ऐसे स्पॉट आपके ग्रेनाइट पे होने नहीं चाहिए दोस्तों। जब आप ऐसे ग्रेनाइट को अगर आपके फ्लोरिंग के लिए लगवाते हो तो ऐसे वक्त में ये दिखने में बहुत ही घटिया दिख सकता है। तो इस वजह से दोस्तों सबसे पहली चीज आपको जो देख लेनी है कि विजिबिलिटी, यानी कि दिखने में ही आपको ग्रेनाइट जो है वो अच्छा दिखना चाहिए। उसमें ना तो किसी प्रकार के अंडुलेशन होने चाहिए या फिर उसके ऊपर कोई भी खुरदरापन नहीं होना चाहिए, और तो और उसके ऊपर जो है वो स्पॉट भी नहीं होने चाहिए। और एक पॉइंट है दोस्तों जिसको कि लोग अक्सर ही नजरअंदाज कर देते हैं, वो ये है कि जब भी आप ग्रेनाइट लेते हैं तो उसमें छोटे छोटे हेयरलाइन क्रैक्स होते हैं जो कि आंखों से जल्दी विजिबल नहीं होते। बहुत ज्यादा गौर करने पर ही आपको पता चलता है कि वहां पर किसी प्रकार के क्रैक्स है या नहीं। तो ऐसे हेयरलाइन क्रैक जो है आगे चल के बढ़ सकते हैं, तो ऐसे ग्रेनाइट को आप ना ही ले वही बेहतर होगा। तो ये चीज तो आपको समझ में आ गई। अगला पॉइंट आ जाता है दोस्तों जो कि है थिकनेस के रिलेटेड। अब होता यह है दोस्तों ग्रेनाइट के इस्तेमाल के हिसाब से उसकी थिकनेस जो है वो कम या फिर ज्यादा हो जाती है, पर स्टैंडर्ड जो थिकनेस है दोस्तों वो 18 mm से लेकर 20 mm तक कंसिडर कर सकते हैं। जितनी दोस्तों ग्रेनाइट की थिकनेस कम होती जाएगी उतने उसके ब्रेक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और तो और जिसकी वजह से वेस्टेज हो जाता है, जिससे आपके पैसे भी जो है वो जाया जाते हैं। इस वजह से दोस्तों कम से कम 17 से लेकर 20 mm थिकनेस वाला ग्रेनाइट उसका इस्तेमाल कीजिए। पैसे बचाने के चक्कर में कुछ ग्रेनाइट की थिकनेस जो है वो 14 mm तक भी होते हैं, तो ऐसे ग्रेनाइट का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कीजिए। अगला टेस्ट आ जाता है दोस्तों जो कि है कलर टेस्ट। अब जब आप ग्रेनाइट लेते हैं दोस्तों तो सबसे मेन चीज आप देखते हैं वो होता है उसका कलर। जैसे कि आप पैटर्न्स भी देखते हो पर उसका कलर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है।
तो इसमें जितना पॉसिबल हो सकता है दोस्तों उतना आपको नेचुरल कलर की तरफ जाना चाहिए। होता यह है कि ग्रेनाइट के ऊपर कभी-कभी कलर कोट किया जाता है, जिससे कि ग्रेनाइट का कलर जो है वो डिफरेंट दिखने लगता है। ऐसे कोट जो होते हैं दोस्तों वो एक्चुअल में ज़्यादा दिन तक नहीं टिकते, जिस वजह से आगे चल के उनका कलर जो है वो डल लगने लगता है और ये दिखने में भी अच्छा नहीं दिखता। तो इसके लिए क्या पर्याय है? तो इसके लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, जितना पॉसिबल है दोस्तों उतना नेचुरल कलर के तरफ आप जा सकते हैं। नेचुरल कलर यानी कि जो कलर ग्रेनाइट का ओरिजिनल है उसी कलर, वही कलर जो है दोस्तों आपको टॉप के ऊपर दिखाई देता है। तो इस चीज का टेस्ट करने के लिए आपको सिंपल दो ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। सबसे पहला और सिंपल ऑप्शन ये होता है कि ग्रेनाइट के बैक साइड को जब आप पानी डाल के देखते हैं तो आपको ये दिखाई देता है कि टॉप का कलर और बैक का कलर वो सेम है या नहीं। यानी कि जो बैक का कलर होता है दोस्तों वो एक्चुअल में ग्रेनाइट का ओरिजिनल कलर होता है, जो कि पानी डालने के बाद आपको विजिबल हो जाता है। दूसरा टेस्ट यह होता है दोस्तों, किसी कपड़े को आप अगर रॉकेल या फिर पेट्रोल में डुबाकर उसे अगर ग्रेनाइट के टॉप पर स्क्रैच करते हैं और वो जो कलर है दोस्तों वो अगर कपड़े के ऊपर आ जाता है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि वो जो कलर है वो नेचुरल कलर नहीं है, उसके ऊपर कलर कोट किया गया है। तो इस तरह के ग्रेनाइट को दोस्तों आप ना ही ले, वही बेहतर होगा। अब दोस्तों अगला जो टेस्ट आ जाता है वो है स्क्रैच टेस्ट। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए सिंपल आप क्या कर सकते हैं, एक कॉइन या फिर आपकी चाबी है उससे आप ग्रेनाइट के ऊपर स्क्रैच करके देख सकते हैं, कहीं वहां पर बहुत ज्यादा स्क्रैच अगर विजिबल है तो जैसे कि आपको पता होगा दोस्तों ग्रेनाइट बहुत ही अच्छा स्क्रैच रेजिस्टेंट मटेरियल होता है। अगर उसके ऊपर इजीली स्क्रैच विजिबल होते हैं, जिससे कि जब आप अपने घर पर ग्रेनाइट लगेंगे तो वहां पर भी स्क्रैच आने के बहुत ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस वजह से जिस ग्रेनाइट को आपने चॉइस किया है उसके ऊपर अगर स्क्रैच इजी विजिबल होते हैं तो इसका मतलब ये ग्रेनाइट आपके लिए अच्छा नहीं है। तो ऐसे ग्रेनाइट को आप अवॉइड कर सकते हैं। आपका ग्रेनाइट जो है दोस्तों वो स्क्रैच रेजिस्टेंट होना चाहिए। अगला टेस्ट आ जाता है दोस्तों जो कि है एसिड टेस्ट। अब जैसा कि आपको पता होगा दोस्तों, ग्रेनाइट की प्रॉपर्टीज में से एक होता है दोस्तों कि ग्रेनाइट जो है एसिडिक फूड के अगेंस्ट इतना ज्यादा रिएक्ट नहीं करता जितना कि मार्बल करता है, यानी कि वो अच्छा खासा एसिड रेजिस्टेंट होता है। तो इसके लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, कोई लेमन जूस से या फिर कोई एसिडिक फूड से टेस्ट करके देख सकते हो कि उसके ऊपर एसिड का किस तरह से रिएक्शन होता है, जिससे कि आपको पता चलेगा कि वो उस ग्रेनाइट की क्वालिटी कैसी है। अब यहाँ पर कुछ लोग कहेंगे कि दुकान पर हम कैसे टेस्ट कर सकते हैं दोस्तों, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, जब आप ग्रेनाइट चॉइस कर लेते हो तो उसका कोई सैंपल घर पे लाकर उसके ऊपर आप टेस्ट करके देख सकते हो कि उसके ऊपर एसिडिक फूड का किस तरह से रिएक्शन होता है। तो दोस्तों ये तो हो गए कुछ बेसिक टेस्ट जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपके ग्रेनाइट की क्वालिटी कैसी है। और तो और दोस्तों अगर आपका ग्रेनाइट जो है वो वाटर कट है तो ये भी एक प्लस पॉइंट आ जाता है दोस्तों आपके ग्रेनाइट के साथ। और कुछ प्रैक्टिकल बातें होती है दोस्तों, जैसे कि दोस्तों जब आप ग्रेनाइट चॉइस करने के लिए जाते हो और शोरूम में कुछ छोटे-छोटे पीस होते हैं जिनको देख के आप ग्रेनाइट चॉइस कर लेते हो, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इन छोटे पीस में जो पैटर्न्स है वो आपको अलग तरीके से विजिबल लगते हैं और जब आप ग्रेनाइट बड़े साइज में देखते हो दोस्तों तो आपको पिक्चर जो है वो अलग दिखाई दे सकती है। तो इस वजह से शोरूम में जो शो पीस है उसको भी देख लीजिए और तो और जो ग्रेनाइट के बड़े पीस है उनको भी देख लीजिए, जिससे कि आपको विजुअलाइज करने में बहुत ज्यादा आसानी होती है। और दोस्तों जनरली होता यह है कि बहुत से लोग जो है बड़े ग्रेनाइट पीस परचेस कर लेते हैं तो उन्हें साइड पर लाते हैं, उसके बाद में उसे कटिंग करवाने के बाद उसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आपके विंडोज़ फ्रेम के लिए हुआ या फिर डोर फ्रेम के लिए हुआ, तो इस तरह से कर सकते हैं। तो इसके अलावा और एक ऑप्शन आ जाता है दोस्तों, जब दुकानदार को आप डायरेक्ट कटिंग के लिए मेजरमेंट देते हैं तो आपके जरूरत अनुसार जो है दुकानदार आपको कट करके पीस देता है। तो इसमें आपका फायदा क्या होता है दोस्तों, अगर आपकी छोटी साइट है दोस्तों तो आपको कटिंग करवा के ले जाने में ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि इससे आपका वेस्टेज बहुत ही कम जाता है। हालांकि थोड़े बहुत पैसे आपको ज़्यादा देने पड़ते हैं ग्रेनाइट के लिए, पर इससे दोस्तों आपका वेस्टेज का प्रॉब्लम बिल्कुल ही सॉल्व हो जाता है और जितना जरूरत है दोस्तों उतना ही मटेरियल आप लेके जाते हो। और अगर आपकी साइट बड़ी है दोस्तों तो ऐसे वक्त में आपको जो है बड़े पीस लगते हैं जिनसे कि आप कटिंग निकालते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं। छोटे कामों में लोग बहुत ज़्यादा ग्रेनाइट मंगा लेते हैं और उससे होता यह है दोस्तों कि जब आप कटिंग करते हैं दोस्तों तो ऐसे वक्त में बहुत ज़्यादा वेस्टेज चला जाता है, जिससे आपके पैसे जो है दोस्तों वो भी वेस्ट चले जाते हैं। तो इस चीज़ की तरफ आपको ध्यान देना है दोस्तों, जितना जरूरी है उतना ही ग्रेनाइट आप जो है कटिंग करवा के लाते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात होती है दोस्तों। जाते जाते और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। जब भी हम ग्रेनाइट लेते हैं दोस्तों तो आपको एक दो दुकान में ज़रूर रेट के बारे में इंक्वायरी कर लेनी है। अब रेट में थोड़े से वेरिएशन होने का चांसेस ये भी होते हैं कि थोड़े बहुत जो पैटर्न्स होते हैं दोस्तों वो नॉर्मल जो है वो चेंजेस होते हैं, तो इस वजह से रेट जो है वो कम या फिर ज़्यादा होते हैं। और जैसे कि मैंने आपसे कहा है दोस्तों, अगर थिकनेस कम होती है तो थोड़ा सा रेट कम होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे कि आप डिफरेंट दुकान में देख लेते हैं दोस्तों तो आपको रेट का अंदाजा आने में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। ये पॉइंट अगर आप कंसिडर करते हैं दोस्तों तो इससे भी आपके अच्छे खासे पैसे जो है वो बच सकते हैं। रेट के साथ दोस्तों आपको थिकनेस और पैटर्न इन दोनों की तरफ खास करके ध्यान भी देना है। हालांकि दोस्तों बहुत सी जगह पे जो ग्रेनाइट के मेजरमेंट लिए जाते हैं बिल के हिसाब से वो अलग-अलग होते हैं, या कुछ जगह पे तीन छः नौ के हिसाब से जो है मेजरमेंट लिए जाते हैं। अब दोस्तों ये जो कुछ पॉइंट हमने कंसिडर किए हैं आज की वीडियो में, ये ज़रूर मदद करेंगे जब आप अपने घर के लिए ग्रेनाइट चॉइस करने वाले हो तब। दोस्तों कुछ ऐसे भी पॉइंट हो सकते हैं जो कि आपको पता हो और वो वीडियो में मेंशन नहीं किए गए हो, तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो कि ऐसे कौन से पॉइंट है जिनको कंसिडर करना जरूरी है इन पॉइंट के साथों साथ। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।